Hi everyone, welcome to MBA Pathshala and this is Bhavat. And हम लोग इसको कंटिन्यू करने वाले हैं जो हमारा Idioms and Phrases का सीरीज चल रहा था। तो already two sessions I think आप लोग देख चुके होंगे, तो ये उसका आगे का कंटिन्यूएशन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे इसको। बेसिकली आपके पास में अभी जो नेक्स्ट इस क्लास का जो फर्स्ट ईडियम है which is a piece of cake. Piece of cake means first of all तो होता क्या है, देखो समथिंग ईजिली डन, कोई भी ऐसा काम जिसको कि ईजिली किया जा सके, है ना। जैसे कि अगर आप फॉर एग्जांपल एक पीस ऑफ केक को खाते हो, है ना, तो आपको खाने में देखो वो क्या है, बहुत ही इजीली खाया जाता है, है ना। कि मेरे लिए अपन जैसे हिंदी में इसको बोलते हैं कि यार ये काम तो हलवा है, है ना। हलवा क्यों बोलते हैं उसको, आपको चो नहीं करना पड़ता, ठीक है, तो आप उसको इजीली खा लेते, बहुत ज़्यादा चबाना नहीं पड़ता है आपको उसको। मतलब हलवा हो गया या इस टाइप की, जब आप बहुत बीमार होते हैं, आपकी तबीयत खराब होती है, तो ऐसी चीज़ें आपको देते हैं ना कि जो आप इजीली खा पाते हो। वैसे ही आप केक खाते हो जब, राइट, तो आप उसको ना बहुत ईजीली खा लेते हैं। जैसे आप नॉर्मल अपना जो कोई भी लंच या जैसे चपाती खाते हो या इवन दो राइस भी खाते हो, तो आपको उसमें क्या करना पड़ता है, थोड़ा मेहनत तो करनी पड़ती है। तो it means ऐसा कोई भी काम जिसको कि आप ईजिली कर सकते होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, पीस ऑफ केक है। जैसे हिंदी में इसका अलग है कि ये काम तो हलवा है, वैसा ही कुछ है, ठीक है। समथिंग इजीली डन जिसको कि बहुत इजीली किया जा सकता हो, या फिर simple job that can straightforwardly be accomplished, जिसको कि बहुत सीधे तरीके से किया जा सकता है, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा इधर उधर घुमा फिरा के बहुत मेहनत नहीं करनी पड़ती या और कोई अदर कोई भी ऐसा कुछ ना करना पड़े, बहुत ईजिली हो जाए आपका काम, कह रही है तो बहुत ईजी हो जाएगा, तो वैसा समथिंग कुछ है। Don't worry Smriti, this job interview will be a piece of cake for you. You have all the skills they need and I think you are absolutely the best candidate. और मुझे लगता है कि तुम इस काम के लिए बिल्कुल बेस्ट कैंडिडेट हो, राइट। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। Don't think that even omits will be a piece of cake. अब जो भी लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं ओमेट्स को लगता है कि अरे यार कैट से तो ईजी है, ऐसा कुछ नहीं है, है ना, कि बहुत ईजी है ओमेट्स, ऐसा भी कुछ नहीं है। So don't think that even omits will be a piece of cake. You will have to study hard to get percentile in them as well. आपको डेफिनेटली यहाँ भी एक अच्छा परसेंटाइल स्कोर करने के लिए यहाँ पर भी आपको उतना ही हार्ड वर्क जो है वो करना पड़ेगा। तो piece of cake means technically क्या हो जाएगा हमारा, ऐसा कोई भी काम जो कि बहुत ईजीली किया जा सकता हो। नेक्स्ट है let the cat out of the bag. देखो फॉर एग्जाम्पल कि अगर आप किसी चीज़ को छुपा के रखते हो, जैसे ऐसे, अभी ये तो किसी को पता चलेगा नहीं कि इसमें क्या है, एम आई राइट, ये तो किसी को पता चलेगा नहीं कि इसके अंदर क्या है। कोई चीज़ आपने जो छुपा के रखी हो और अचानक से वो बाहर आ जाए, let the cat out of the bag, it means क्या हो जाएगा कि to let a secret out in the open, कि भैया कोई भी जो सीक्रेट है वो क्या हो, वो ओपन में आ जाए, बाहर आ जाए, लोगों के सामने आ जाए, कोई भी जो आपका मे बी सीक्रेट हो सकता है जो कि क्या हो, सामने आ जाए। To allow something last, to allow something that is hidden to be revealed.
कि किसी चीज, कोई भी ऐसी चीज जो कि क्या हो, हिडन थी अब तक, उस चीज को अलाउ करना, रिवील। इट मीन्स कोई चीज जो अब तक हिडन थी उसको दूसरों के सामने लाना, दूसरों के सामने लेके आना, उसे हम कहते हैं to reveal something either by accident और एज अ सरप्राइज। कि रिवील करना कुछ भी, या एक्सीडेंटली कोई चीज़ अचानक से खुद से हो जाए, या एज एन आप सरप्राइज किसी के लिए रखते हो और उसको मतलब पर्पजली रिवील करना, या कोई चीज़ ऑटोमेटिकली रिवील हो जाए। तो she let the cat out of the bag and finally told her parents about her plans to getting married. कि उसने क्या किया, फाइनली उसने अपने पेरेंट्स को, मतलब उस, उसका जो सरप्राइज था उसने उसको ख़त्म किया और फाइनली उसने अपने पेरेंट्स को बताया कि हाँ मैं शादी करना चाहती हूँ या चाह, चाहती हूँ, आई मीन यहाँ पर जेंडर गिवन है, ओके, तो चाहती हूँ ऐसा। नेक्स्ट देखते हैं आज का थर्ड ईडियम। थर्ड ईडियम है to feel under the weather. देखो अंडर द वेदर मीन्स क्या है, इस पिक्चर को देखो, आप पिक्चर से बहुत इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। अंडर द वेदर मीन्स होता है कि, uh, टू बी इल और फील इल। जैसे कि मौसम चेंज होता है, इवन दो अभी जैसे हो रहा है, वेदर चेंज हो रहा है, तो क्या होता है, आप बीमार फील करते हैं, राइट, ऐसा ही होता है ना, फीलिंग सिक वैसा वाला। Saloni was feeling a bit under the weather, so she decided not to go to the movie with her friends. कि सलोनी को थोड़ा मतलब अच्छा फील नहीं हो रहा था, उसे इल फील हो रहा था, उसे लग रहा था कि वो बीमार है, तो उसने क्या डिसाइड किया कि वो अपने दोस्तों के साथ में घूमने नहीं जाएगी, मूवी नहीं जाएगी। मतलब इसका एक और मीनिंग भी होता है which is drunk and intoxicated, having hangover, जो कि आप में से बहुत से लोगों को पता ही होगा, है ना। तो ड्रंक या इंटॉक्सिकेटेड होना, ड्रंक्ड होना मतलब नॉर्मल नहीं होना, okay. I was with friends last night in a party and now I am under the weather. मैं लास्ट नाइट दोस्तों के साथ पार्टी में था एंड नाउ अब ये कैसा है कि मतलब हैंगओवर में है अभी, मतलब ठीक नहीं है प्रॉपर तरीके से, ओके, ठीक नहीं है, कैसे है, हैंगओवर में है, तो ये हो जाएगा इसका मीनिंग। नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट देखो, to kill two birds with one stone. It means कि एक ही स्टोन से दो निशाने लगाना, दो बर्ड्स को मारना, है ना। इट मीन्स एक तीर से दो निशाने लगाना, जिसको हम बोलते हैं एक तीर से दो निशाने लगाना, ये वैसा ही है। Accomplish two different things at the same time, कोई भी डिफरेंट अलग दो काम एक साथ कंप्लीट कर लेना। Solve two problems with one single action, एक ही काम करके टू प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देना, वो भी हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है achieve two things with the single action, एक एक्शन से, आई मीन एक काम से कोई भी दो चीजें अचीव कर लेना, वो हो जाएगा। Achieve two ends with a single effort, ठीक है, तो इट मीन्स क्या हो जाएगा, एक ही एफर्ट डाल के, एक बार एफर्ट डाल के कोई भी दो चीजें अचीव कर लेना।
एग्जाम्पल भी देख लेते हैं, पिक्चर से आई थिंक आप समझ सकते हैं, दो निशाने लगाना एक ही तीर से। नेक्स्ट देख लेते हैं example. Chintu said I have to go to, uh, go to the bank and on the way back, कि जब मैं वापस आऊंगा, मुझे बैंक तो जाना ही है, जब मैं वापस आऊंगा I will pick up the groceries as well, तो मैं ग्रोसरीज भी लेते हुए आऊंगा मार्केट से, बैंक रास्ते में ग्रोसरी मार्केट आ रहा है तो वो भी लेते हुए आएगा। So killing two birds with one stone, it means क्या हो गया कि एक ही स्टोन से दो बर्ड्स को मारना या निशाना लगाना, ठीक है, तो ये वैसा हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं नंबर फिफ्थ idiom पे। नेक्स्ट idiom क्या है हमारे पास में, to cut corners. To cut corners means देखो क्या होता है, जैसे तुम सबसे ऊपर वाली, अ, पिक्चर को देखो, वो क्या है, अब यहाँ तक पहुंचने का ना भाई एक नॉर्मल वे भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल आप इस कॉर्नर पे और आपको यहाँ पहुंचना है, उसका अप्रोप्रिएट पैटर्न जो इसके अकॉर्डिंग होगा, ये तो सबने खेला ही होगा, तो यहाँ से ऐसा कुछ पैटर्न बनेगा, यहाँ से जाते हुए फिर ऐसे जाते हुए फिर ये ऐसे पहुंचेगा। बट इसने क्या किया कि शॉर्टकट ले लेना, शॉर्टकट ले लिया, राइट। तो इट मीन्स क्या हो जाता है, to cut corners means economise on time, money, मतलब थोड़ा मैनेज करना अपने टाइम को, मनी को, मटेरियल्स को, एफर्ट्स परहैप्स अनवाइजली, लेकिन बिना सोचे समझे, मतलब कोशिश करना शॉर्टकट लगाने की, बिना ये सोचे समझे कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस भी तो कुछ होंगे ना, तो वैसा वाला हो जाएगा ये। To do something in a cheap and easy way, कोई भी काम को चीप एंड ईजी वे में करने की कोशिश करना। Leaving out steps when doing something often to the det-, uh, detriment of the finished product, या फिर टू रिड्यूस एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस। देखो ये खर्चा करने में कंजूसी टाइप में भी आप बोल सकते हैं, उस वे में भी आप यूज कर सकते हैं। कंजूसी करना किसी चीज में, मतलब अपने एक्स्ट्रा जो एक्सपेंसेस हैं उनको कम करना, ठीक है, अपने जो एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस हैं उनको कम करना। अब लेकिन इसका और क्या-क्या मीनिंग हो सकते हैं, देखो इसका एक मीनिंग तो क्या है कि अपने मनी को, पैसे को, है ना, मतलब थोड़ा मैनेज करने की, इकोनोमाइज करने की कोशिश करना, बट अनवाइजली, थोड़ा सोच समझ के नहीं कि उसके कॉन्सिक्वेंसेस ना सोचना समझना कि यार इसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस भी तो होंगे। सेकेंड इसका मीनिंग एक और क्या भी आ रहा है अपने पास में कि अपने जो एक्स्ट्रा, अ, खर्चे हैं उनको कम करना, ठीक है, कट कॉर्नर्स वो भी होता है। My mom often had to cut corners when we are, when we were kids, कि हमारी जो मदर है वो क्या करती थी, थोड़ा खर्चे मतलब एक्स्ट्रा खर्चों को कम करती थी जब हम क्या थे, बच्चे थे, in order to feed all of us, कि हम सबको फीड करने के लिए मदर ऐसा करती थी कि हम, कि अगर फॉर एग्जाम्पल, अगर फॉर एग्जाम्पल आपके पेरेंट्स कुछ भी मतलब जस्ट इन केस कि एट्टी थाउजेंड अगर कमा रहे हैं और वो एट्टी थाउजेंड के एट्टी थाउजेंड अगर अपने पर ही लगा देंगे या एक्स्ट्रा की चीज़ों में वेस्ट कर देंगे तो वो आपकी एजुकेशन के लिए, इन सब के लिए नहीं बचा पाएंगे, राइट। बट खैर पेरेंट्स बहुत हमारा सोच समझ के चलते हैं।
तो वही है। तो इट मीन्स कि हमारी मदर क्या करती थी, हम छोटे थे जब कि फालतू के खर्चे मतलब नहीं करती थी, कट कॉर्नर में थोड़ा कंजूसी में करती थी ताकि वो हमको फीड कर पाए, हमें वो सारी जर-, हमारी सारी ज़रूरतें पूरी कर पाए। और आजकल के बच्चे देखो बड़े होके उन्हीं पेरेंट्स को बोलते हैं कि आपने किया क्या है हमारे लिए, है ना। कोई बड़ी बात थोड़ी, अपने बच्चों को तो सब पालते हैं, ऐसी कोई ज़रूरी नहीं है कि सब पालते हैं, मतलब कोई ऐसा कुछ नहीं है, है ना, कि उन्हें ज़रूरी है, लेकिन वो आपको अपनी जिम्मेदारी समझते हैं और वो अपनी चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ करके आपके लिए करते हैं। लेकिन जैसे ही बच्चे बड़े हो जाते हैं वो उन्हें अनाथ आश्रम में भेज देते हैं या फिर वैसे ही उनकी जिम्मेदारियाँ नहीं लेते हैं। स्पेशली जब शादी हो जाती है तो वो सोचते हैं अरे यार अब, अब हमें क्या करना है, लेकिन नहीं, आप सोचना चाहिए मतलब, है ना, अगर उन्होंने जितना किया एटलीस्ट उतना तो करो उनके लिए। तो वैसा बहुत सारे एफर्ट्स जो वो लगाते हैं अपने एक्स्ट्रा खर्चों को रोक के आपके लिए, तो आपकी भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप भी वो चीज़ें करें उनके, तो वैसा। चलिए, सो बेसिकली ईडियम जो है has been used since the eighteen hundreds and it is related to rounding a corner instead of taking the proper route. जैसे कि इससे देखो, है ना, एक जो शॉर्टकट जो टाइप की डिस्टेंस है वो लेना प्रॉपर वे की जगह। अब देखो इसने क्या किया, इस पिक्चर से समझना यहाँ पे। अब ये अंकल आंटी क्या बोल रहे हैं कि what does that guy think he is doing, कि भैया वो क्या क्या कर रहा है, वो शॉर्टकट ले रहा है, है ना, टेकिंग अ शॉर्टकट। अब देखो ये इस यहाँ से बस अपने प्रॉपर रूट से जा रही थी, अब इसका जाने का तरीका क्या था, भाई इसको ऐसे जाना चाहिए था, इसने क्या किया, यहाँ से आ रहा होगा ये, बिल्कुल ऐसे शॉर्टकट ले लिया, राइट, जबकि ये वेट करके और यहाँ से होके ऐसे निकल। तो यही है, ऐसे में एक्सीडेंट्स भी हो ही जाते हैं। खैर ये देखो जैसे कि हो ही गया है इसका। तो शॉर्टकट्स ना लें लाइफ में, हर जगह शॉर्टकट्स नहीं लेते हैं, क्वांट में लगाओ लेकिन लाइफ में मत लगाओ, ओके। क्वांट को चलो तुम सॉल्व करने के लिए, मैथ्स को सॉल्व करने के लिए शॉर्टकट्स यूज़ करो, पर ज़िंदगी में कभी शॉर्टकट्स यूज़ मत करो। आपको मे भी हो सकता है आपका रास्ता लंबा लग रहा हो लेकिन रिजल्ट अच्छे देगा आप हो गए। नेक्स्ट पे चलते हैं, to add insult to injury. देखो एक तो तुम्हारी फॉर एग्जांपल इंजरी हो जाए, ऊपर से कोई इंसल्ट भी करे तो कैसा लगेगा। To make a bad situation worse, कि कोई ख़राब सिचुएशन ऑलरेडी हो वो और वर्स हो जाए, और ज़्यादा ख़राब हो जाए, वैसा। To further hurt the feelings of someone who has already been hurt, कि जो ऑलरेडी फॉर एग्जाम्पल कोई हर्ट हो और उसकी फीलिंग्स को और ज़्यादा हर्ट कर देना, इससे बड़ा तो कोई पाप ही नहीं है दुनिया में। नेक्स्ट देखो, to worsen an unfavourable और अनकंफर्टेबल सिचुएशन। ऑलरेडी किसी की अनफेवरेबल या अनकंफर्टेबल सिचुएशन हो और उसको कैसा बना देना, और ज़्यादा ख़राब बना देना। To add to a loss with mockery और इनडिग्निटी, कि यार क्या करना कि किसी की किसी की मॉकरी करना या आ, मतलब इनडिग्निफाइड चीज़ें बोलना किसी को, है ना, बिलो द बेल्ट जाके कुछ ऐसी चीज़ें बोलना, तो मतलब इंसल्ट करना। एग्जाम्पल देखते हैं। First they lost the match, पहले तो वो मैच हार गए, and then to add insult to injury one of players was, उनका एक प्लेयर क्या है सस्पेंड भी हो गया फॉर चीटिंग, चीटिंग करते हुए, मतलब चीटिंग के लिए।
एक तो मैच हार गए, ऊपर से ये ब्लेम भी लग गया टीम पे, तो, तो और खराब हो गई ना situation. I was already getting late for work, stuck in the traffic and to add insult to injury. एक तो क्या था कि ऑलरेडी वो लेट हो रहा था, है ना, ट्रैफिक में फंस गया, उसके ऊपर क्या हुआ कि I was stopped by the police for speeding, और स्पीडिंग के चक्कर में उसे पुलिस ने भी रोक लिया। सोचो, एक तो वो ऑलरेडी लेट हो रहा था, फिर उसे पुलिस ने भी रोक लिया, है ना, क्योंकि स्पीडिंग के चक्कर में लेट हो रहा था तो वो जल्दी जा रहा होगा, स्पीड में जा रहा होगा। अब ये क्या हो गया कि सिचुएशन उसकी कैसी हो गई, add to add insult to injury, it means कि थोड़ी एक तो खराब सिचुएशन थी और बुरी हो गई और लेट हो जाएगा अब वो, तो वैसा। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट इडियम है आपके पास में, यू कांट जज अ बुक बाय इट्स कवर। ये तो रियलिटी है कि हर अच्छी दिखने वाली चीज़ अच्छी नहीं होती है। आप किसी भी, मतलब बोलते हैं ना कि आप बुक को देख, कवर को देख के उस बुक को जज नहीं कर सकते कि वो कैसी है। दिखने में देखो तो क्यूट पपी और अंदर से देखो क्या है, तो वैसा ही है जैसे कि आजकल की दुनिया है, बाहर से कुछ और है, अंदर से कुछ और है, right. Outward appearance can not be an indicator of someone and something's value और वर्थ। आउटवर्ड जो अपीयरेंस है उसको देख के आप ये नहीं कह सकते कि इस, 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 इस व्यक्ति की वैल्यू या वर्थ क्या हो सकती है। नेक्स्ट है द क्वालिटी और character of someone और something can not be judged just by looking them. कि आप किसी की क्वालिटी और कैरेक्टर जो है किसी का भी, वो जस्ट उसको देख के जज नहीं कर सकते। Okay, the hotel looked attractive from outside. Hotel जो है वो बाहर से देखने में अट्रैक्टिव लग रहा था, but the rooms were damp and not well maintained, और वो वेल मेंटेन भी नहीं थे रूम्स। यू कांट जज अ बुक बाय इट्स कवर। आप किसी भी बुक का कवर देखकर उसे जज नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो कुछ वैसा ही है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। होता है ना जैसे बाहर अगर से अगर कोई सुंदर है तो इट डजेंट मीन कि वो अंदर से भी है। नेक्स्ट है ब्रेक ए लेग। ये तो आप गुड लक के लिए, बेस्ट विशेस के लिए बोलते हो, जैसे ऑल द बेस्ट के लिए। You have an exam tomorrow, break a leg. It means कि अच्छा, वो बोलते हैं ना फाड़ के आना एग्जाम, एग्जाम फाड़ के आना मतलब पेपर मत फाड़ के आना, अच्छा करके आना, वैसा। I wish you good luck on the competition of your book writing for publishing, break a leg. तो वैसा ब्रेक ए लेग मीन्स पैर तुड़वाना नहीं है इसका मतलब, बस ये ज़रूर समझ लेना, ठीक है, पैर तुड़वाना नहीं है इसका मतलब क्या होता है, ऑल द वेरी बेस्ट तो आप बोलते हो। सो, इसका ओरिजिन क्या है? This phrase has its origin in the world of theatre. Performers had a, a superstition that saying good luck word actually bring them bad luck. तो अब जैसे वो उनको ऐसा लगता था, ऐसा हो जाता है ना कुछ कुछ चीजें मानने पर है, है ना, तो कुछ लोग मानते थे कि यार, यार गुड लक अगर बोलते हैं ना हम किसी को तो वो अच्छा नहीं होता, तो उन्होंने उसकी जगह पे क्या यूज करना स्टार्ट किया, break a leg was used instead. तो ये होता है ना कुछ हमारे यहाँ पे जैसे होता है, अरे बिल्ली रास्ता काट जाएगी तो कुछ बुरा हो जाएगा, तो सबका अपना अपना है यार, ठीक है। तो वैसा अपने यहाँ पे कुछ अलग मान्यताएँ हैं कि यार अरे ऐसा करोगे तो ऐसा हो जाता है, ऐसा करोगे तो ऐसा हो जाता है, समझ रहे हो, तो वैसा वाला करके इनका भी।
नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है to hit nail, sorry, to hit the nail on the head. To hit the nail, nail means क्या है? कील। ऐसा तो नहीं है कि कील को सिर पे फोड़ना या आई मीन लगाना, ऐसा तो नहीं हो सकता। इट मीन्स क्या है? Be accurately right about something, exactly सही होना, या फिर फाइंड द एग्जैक्ट आंसर, किसी चीज़ का एग्जैक्ट आंसर फाइंड आउट करना, डू और से exactly the right thing, और precisely describe the cause of a problem और अ सिचुएशन। ओके, तो किसी भी मतलब प्रिसाइजली एक प्रॉपर अप्रोप्रिएट तरीके से डिस्क्राइब करना, अ, किसी भी प्रॉब्लम या सिचुएशन का कॉज। ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं। Ansh hit the nail on the head when he, uh, he said that what the company was lacking in was clear vision and focus. उसने ये चीज़ क्या बताया कि जब उसने ऐसा कहा कि what the company was lacking in was, किस चीज़ में लैक कर रही है कंपनी, कमी छोड़ रही है, वो है clear vision and focus. Focus नहीं है और एक क्लियर विजन नहीं है कि क्या करना है, कैसे करना है, वैसा करके। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट आपके पास में क्या है? A blessing in disguise. It means, देखो, to misfortune which turns out, out to have advantages. It means एक और मीनिंग ये भी हो सकता है किसी बुरी सिचुएशन से, मतलब एक good outcome from an evil situation, बुरी सिचुएशन से एक अच्छा आउटकम निकल के आना। ठीक है, an unfortunate event that later leads to an advantageous, एक अनफॉर्चुनेट इवेंट होना लेकिन बाद में उसकी जो एडवांटेजेस जो हैं, जिससे कि क्या बन जाए बाद में कुछ एडवांटेजेस भी मिल जाएं। Apparent trouble that eventually result in a positive outcome. ठीक है, कि एक अपेरेंट ट्रबल जिसका इवेंचुअली रिजल्ट क्या हो, एक पॉजिटिव आउटकम, या फिर समथिंग टेरिबल एट फर्स्ट, पहली बार देखने में कोई चीज़ टेरिबल हो but later results in something good, but बाद में उसके रिजल्ट्स जो हैं वो अच्छे निकले, है ना। जैसे कई बार ऐसा बोलते हैं ना कि अरे यार, फॉर एग्जांपल आप किसी एग्जाम में फेल हो गए या पास नहीं हो पाए, ये जो आपको जो रिजल्ट चाहिए था वो आपको मिल नहीं पाया, है ना, तो फिर क्या होता है, आप सोचते हो कि अरे यार बुरा हो गया मेरे साथ तो, लेकिन बाद में आप इवेंचुअली देखते हो कि अरे यार इस बुरे में भी कुछ अच्छा छिपा था। इट मीन्स आपने बाद में फॉर एग्जांपल कुछ और करना स्टार्ट किया और बाद में आपका क्या हो कि अरे उससे आप और ज़्यादा अच्छा कर पा रहे हैं। आपको उस समय पे लग रहा था कि मेरे साथ बुरा हो गया, बट बाद में आपको और अच्छा बेटर कोई चीज़ मिल जाना या अपॉर्चुनिटीज़ बेटर मिल जाना, है ना। आप किसी इंटरव्यू के लिए गए, वो आपका क्रैक नहीं हुआ, आपको लगा अरे यार ये तो बुरा हो गया, बट आपको बाद में उससे भी और बेटर, अ, मतलब जॉब या जो भी कॉलेज मिल जाना, तो वैसा आप बोल सकते हैं, है ना। जैसे तुम्हारी एक्स जब तुम्हें छोड़ के जाती है तो तुम्हें लगता है, या जाता है तब तुम्हें लगता है कि अरे यार ये तो बहुत बुरा हो गया मेरे साथ, लेकिन बाद में तुम्हें रियलाइज़ होता है कि इसमें भी कुछ अच्छा छुपा था, है ना। हो सकता है तुम अच्छा करियर बना लो या तुम्हें और अच्छा पार्टनर मिल जाए मे बी, तो वैसा कुछ। So the lockdown in 2020 provo-, uh, proved to be a blessing in disguise. क्यों? क्योंकि it gave me a lots of time spent with my family. Okay.
तो वैसा missing the train was a blessing in disguise for we would have been on it when it met with an accident killing many of its passengers. ठीक है, तो मतलब बहुत, अ, सिचुए-, कोई भी मतलब ऐसा मिसफॉर्चून टाइप ऑफ सिचुएशन हो जाना। अब जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो ट्राई टू लुक अपॉन, ये बोल रहा है try to look upon the experience as a blessing in, it's a pretty good disguise. ठीक है, तो वैसा बुरे में भी कुछ अच्छा हो जाए वैसा है। ये थे आपके आज के 10 वर्ड्स। इससे पहले ऑलरेडी आपके, अ, 2 सेशंस जा चुके हैं, this is, uh, your third session. तो इनको, इनको आप नोट ज़रूर कर लीजिएगा। Idioms Phrases आप किसी भी टाइप की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो आप CAT की कर रहे हो, अदर management exams की कर रहे हो, या फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की, डेफिनेटली आपके लिए इंपॉर्टेंट तो है ही, I mean no doubt. Okay, तो अब इसके अलावा आपको एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि मुझे देनी है आपको, तो जस्ट सेकेंड, इनको नोट ज़रूर करें एंड तभी आप लर्न कर पाएंगे। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट आपके लिए ये है कि if you guys are targeting CAT and other management exams, तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट फर्स्ट तो ये आप जो WhatsApp channel है इसको ज़रूर डाउन, अ, डाउनलोड नहीं, सॉरी, ज्वाइन कर लें, तो आपको और भी बहुत सारे अपडेट्स यहाँ आते रहते हैं। नेक्स्ट आपके लिए है कि if you guys are targeting SNAP, तो हमारा स्नैप का एक 70 डेज़ का बैच जो है वो अभी रिसेंटली स्टार्ट हुआ है, ऐसा उसमें भी एक एक टॉपिक भी नहीं हुए हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप डेडिकेटेडली प्रिपरेशन कर रहे हैं स्नैप की, तो डेफिनेटली ये इंपॉर्टेंट है। मोर देन 180 आवर्स प्लस आपके लाइव होंगे, इवन दो उससे ज़्यादा ही होंगे। 50 plus topic and sectional test रहेंगे, एग्जाम ओरिएंटेड आपका कंटेंट यहाँ रहने वाला है, कंप्लीट syllabus कवर होगा एंड 15 आपके मॉक टेस्ट रहेंगे विद वीडियो सोल्यूशन, जिसके आपको वीडियो सोल्यूशन भी मिलने वाले हैं जस्ट इन, uh, 4500 में। ओके, तो आप इसको एक बार ऐप पे जाएं, ऐप को डाउनलोड करें, ऐप को एक्सप्लोर करें और देखें, आपको आई मीन जो भी आ-, उसमें ऑफर्स वगैरह चल रहे होंगे वो आपको उस पर दिख जाएंगे। बट अगर आप 70 डेज़ में आप चाहते हो कि आपका स्नैप क्लियर हो तो this is the best batch, जिसमें कि आपके पास में ये सब एजुकेटर्स रहने वाले हैं। मैं आपको VRC कराऊंगी, क्वांट आपको उदित सर कराएंगे एंड जो आपका LR वाला सेक्शन है वो आपको मुकेश सर कराने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अब मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and all the very best guys, thank you. And yes, comment करके ज़रूर बताएं आपको ये सेशंस कैसे लगते हैं एंड आपके आगे आपको किस टाइप के सेशंस की मुझसे नीड है। ओके, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.